हेलो स्टूडेंट्स तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडियो चैनल पे। इसका नाम है Ankit Singh और जैसे कि आप सभी को पता है, मेरा भी नाम अंकित है। स्टूडेंट, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो यार। थोड़ा सा एक ना आपके साथ एक इंपॉर्टेंट बात करेंगे, रियलिटी के ऊपर बात करेंगे कि क्या सच है क्या झूठ है। स्टूडेंट, बहुत सारे बच्चे भी मुझे बोल रहे हैं सर आप सच में कम परसेंटाइल पे COLLEGE दिलवा दोगे क्या? स्टूडेंट, COLLEGE तो देखो यार, मैं आपको COLLEGE बहुत कम परसेंटाइल पे भी दिलवा दूंगा, मतलब ना के परसेंटाइल एकदम ना परसेंटाइल, मतलब आपकी कोई परसेंटाइल अच्छी भी नहीं है, बिल्कुल ही बेकार है, उस पर भी मैं आपको COLLEGE दिखा दूंगा। तो देखो MHTCET 2022 below, below 50 percentile colleges के ऊपर बात करते हैं कि ये जो COLLEGE होते हैं जो इतने कम कट ऑफ पे मिल जाते हैं, इनमें क्या मतलब इनकी बुराई क्या होती है। देखो स्टूडेंट, इन सब COLLEGE में ये बात होती है ना, इनकी प्लेसमेंट वगैरह ना कोई खासा होती नहीं, खासा यानी कि ना के बराबर होती है, ठीक है। पर और इनमें जो है, अ, प्लेसमेंट होती नहीं, उनकी फ़ीस भी जो है ना, मतलब ये नहीं बोलेंगे कि अगर प्लेसमेंट नहीं होती तो ये लोग फ़ीस भी भर भर के ले रहे हैं, फ़ीस कोई इतना ज़्यादा नहीं लेते, सब COLLEGE के मुकाबले वो लोग उतना ही फ़ीस लेते हैं, बस यही है कि प्लेसमेंट नहीं देते, ठीक है। तो कम परसेंटाइल में आपको स्टूडेंट प्लेसमेंट वाले COLLEGE नहीं मिल पाएंगे जो आपको प्लेसमेंट प्रोवाइड करे। पर इसका मतलब ये है क्या कि आप बिना जॉब के हुए रहोगे, आपको कोई जॉब नहीं मिलेगी? ऐसा कभी नहीं होगा स्टूडेंट। ऑफ कैंपस आपको क्या करना है, बस उस COLLEGE में जाओ, कौन से भी लेवल का COLLEGE हो उसमें जाओ यार, अपने ऊपर काम करोगे ना तो आपको अच्छा बाकी ऑफ कैंपस वगैरह प्लेसमेंट हो जाती है स्टूडेंट, और अच्छी होती है, इन कैंपस से अच्छी होती है ऑफ कैंपस, ठीक है। तो यही है, आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। और यही है ना, अभी आपको परसेंटाइल कम आए, अब एक साल का ड्रॉप लोगे, फिर चार साल की बीटेक को पाँच साल समझ के चलो, ठीक है। और क्या पता आपको पिछले साल अगले साल भी कोई अच्छी COLLEGE ना मिले, तो वो सब फैक्टर सोचो ना। तो ये सब फैक्टर सोच के अगर अभी कोई लोअर COLLEGE में भी चल जा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है स्टूडेंट, ठीक है। बस प्लेसमेंट का एक फैक्टर आता है, क्योंकि वहाँ पर आपको एक प्लेसमेंट नहीं मिलेगा। तो ज़रूरी नहीं है, बहुत से बड़ी-बड़ी एनआईटी में भी जो स्टूडेंट इतना मेहनत करके जाते हैं उसमें प्लेसमेंट नहीं होता है। बड़ी-बड़ी सॉरी, बहुत से एनआईटी में कुछ कुछ बच्चों की प्लेसमेंट नहीं होती, जैसे कि, अ, कुछ बच्चे होते हैं जो एनआईटी में आके पढ़ते नहीं हैं तो उनकी प्लेसमेंट नहीं हो पाती ना, क्योंकि उन्होंने पढ़ाई नहीं की। तो वही आपका हाल है, अगर आप कोई लो, अ, एवरेज COLLEGE में जाओगे और उसमें पढ़ाई नहीं करोगे तो ऑब्वियसली आपका प्लेसमेंट नहीं लगेगा। वैसे तो उस COLLEGE में होती नहीं और आपका लगेगा ही नहीं, ठीक है। तो थोड़ा मेहनत करना, और मैं आपको COLLEGE दिलवाने का पूरा ट्राई करूंगा, जो भी अच्छे से अच्छा होगा। बस आपको क्या करना है स्टूडेंट, एक काम करना है, उसका ना जो भी COLLEGE आपको मैं दिलवाऊंगा आपको उसको एक बार सोचना है, अपने घर वाले से पूछना है, उसके बाद ही हाँ बोलना है, ठीक है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना है, वीडियो एंड करते हैं। Thank you.